नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एंटीबायोटिक में। एंटीबायोटिक जीके वाली वेब सीरीज जो गागर में सागर सिद्ध हो रही है आपके लिए और आपका प्यार प्रेम लग रहा है, इसके लिए बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। मित्रों, इसमें हम लोग बात करने आपके देखो अलग अलग आप लोगों के अलग अलग सब्जेक्ट के एंटीबायोटिक मिल रही है और वे क्रम से मिल रही है। बहुत से बच्चे गुरुजी क्रम से नहीं मिल पा रही, आपको प्लेलिस्ट देखनी है, प्लेलिस्ट में जाना है, भूगोल का देखना है, राजस्थान राज्य व्यवस्था का देखना है, इतिहास का देखना है कि आपको कल्चर का देखना है, उस प्लेलिस्ट में जाना है, कला एवं संस्कृति की प्लेलिस्ट बन जाएगी आपके। पहला सवाल हमारा, राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन क्या थे, उसकी मैं इस पूरी डिटेल से बात करने वाला हूं। देखिए, आपके ये जो अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, ये आप लोगों को मैंने भारत दो प्रकार का था, आपको ये समझना पड़ेगा। एक भारत वे था जिसे हम ब्रिटिश भारत कहते थे। भारत दो प्रकार का था, एक भारत वे जिसे ब्रिटिश भारत कहा जाता था, यानी ये जो भारत है ये आपका ब्रिटिश भारत है, यानी ब्रिटिश भारत, यानी यहां पे जो आप लोगों का शासन करेंगे वे अंग्रेजों का शासन है, अंग्रेज आपके गवर्नर यहां बैठते हैं। और एक वे भारत जो देशी भारत है, यानी इस भारत में राजा लोग शासन करते हैं। तो जो अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो काम कर रही है वे इस ब्रिटिश भारत के लिए काम कर रही है, देशी भारत के लिए काम नहीं किया। ना ही कभी आपने नाम सुना होगा, ठीक है, या किसान आंदोलन हो चाहे प्रजामंडल आंदोलन हो, दिक्कत आई। इस देशी भारत में राजाओं का अत्याचार बढ़ा, आपके जो खिराज वगैरह टैक्स वगैरह है ये देना तय हुआ अंग्रेजों को, राजा लोग लेते थे। वे अत्याचार आर्थिक हो चाहे सामाजिक हो चाहे धार्मिक हो, वे जनता को झेलना पड़ रहा है। जनता ने सोचा ऐसे करते हैं हम अपना भी कोई संगठन खड़ा करें, और अपना संगठन खड़ा करेंगे तो अपनी बात को रख पाएंगे, हम लोग अपनी बात को सरकार तक पहुंचा पाएंगे। तो इसके लिए इन्होंने राजनीतिक संस्थाओं का गठन करना शुरू कर दिया, सामाजिक कहें राजनीतिक कहें जो भी आप लोग कहें। राजस्थान सेवा संघ का नाम पहले आता है, उससे पहले राजस्थान राजपूताना मध्य भारत सभा का नाम आता है। राजपूताना मध्य भारत का सभा, सभा का मतलब राजपूताना अकेला यही नहीं, आपके राजपूताना जो भी इलाके आपके मध्य भारत में आता है उसको एक सभा हुई। गठन इसका 1918 कहां हुआ? दिल्ली में हुआ। 1918 में दिल्ली में हुआ। संस्थापक इसके थे विजय सिंह पथिक का नाम सुना आपने, गणेश शंकर विद्यार्थी का नाम सुना है, जमनालाल बजाज का चांदमल आप लोगों को बात करें शारदा, ये इसके क्या है संस्थापक है आदि लोग। तो राजपूताना मध्य भारत सभा की स्थापना कहां हुई? दिल्ली में 1918 में। हाँ, इसका राजस्थान में एक वार्षिक अधिवेशन हुआ है और वे अधिवेशन 1920 में जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में अजमेर में हुआ। आपसे पूछे राजपूताना मध्य भारत सभा का अधिवेशन राजस्थान में, तो हम लोग अजमेर में कब हुआ? 1920 में, और किसकी अध्यक्षता में हुआ? जमनालाल बजाज में। हम बात करें गठन की तो गठन कहां हुआ? 1918 दिल्ली में हुआ। विजय सिंह पथिक, गणेश शंकर विद्यार्थी, जमनालाल बजाज, चांदमल, चांदकरण, शारदा। क्या उद्देश्य था? आप कहेंगे सर इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि राजस्थान की देशी रियासतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना हो। Very important question.
कि उत्तरदायी शासन की स्थापना। राजस्थान सेवा संघ का उद्देश्य नहीं रहा है कि जो ये देशी भारत है, देशी भारत की जो रियासतें हैं, राजा लोग हैं, वे शासन यहां कर रहे हैं, तो उनका अपना एक उत्तरदायित्व होना चाहिए। इसे बोलते हैं जनतांत्रिक शासन व्यवस्था, कि जनता के प्रतिनिधि इसमें जाने चाहिए राजा की कार्यकारिणी में। माना कि एक आप लोगों के जैसे अलवर की बात करें, एक नीमराणा से, एक बहरोड से, एक राजगढ़ से, अपने अपनी जनता ने अपने अपने प्रतिनिधि यहां भेज दिए, उसे कहते हैं जनतांत्रिक शासन, जनता का शासन। तो जनतांत्रिक शासन या हम लोग कहें उत्तरदायी शासन की व्यवस्था, कि आज जैसे लोकसभा है, आपके मंत्री परिषद है, मंत्रिमंडल है, तो मंत्री आपके सामूहिक रूप से उत्तरदायी किन के प्रति होती है, लोकसभा के प्रति होती है। वैसे उत्तरदायी मतलब जनता के प्रति उत्तरदायी शासन की हम लोग क्या कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं। ये राजपूताना मध्य भारत सभा का उद्देश्य है। आजकल ये संस्था देख के आप डायरेक्टली उद्देश्य पूछ रहा है कौन सी संस्था का क्या उद्देश्य रहा है, तो ये सवाल अच्छा बनेगा। तो बात खत्म हुई। उन्नीस सौ अठारह दिल्ली में संस्थापक हो गए, अधिवेशन उन्नीस सौ बीस में जमनालाल बजाज की अध्यक्षता अजमेर में, और उद्देश्य राजस्थान की देसी रियासत में उत्तरदायी शासन की स्थापना करना। अब बात करते हैं राजस्थान सेवा संघ। राजस्थान सेवा संघ का गठन उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ और सबसे इंपॉर्टेंट बात है वर्धा में हुआ। आपकी सर वर्धा क्यों है, बार बार हमें वर्धा पढ़ने को मिलता है। मित्रों राजस्थान का भामाशाह किसे कहते हैं हम? सेठ जमनालाल बजाज को कहते हैं। सेठ जमनालाल बजाज काशी का वास सीकर का रहने वाला था, लेकिन ये आप लोगों की बात करें वर्धा, वर्धा महाराष्ट्र के एक सेठ थे रामदास। रामदास विधवा पत्नी बसंती के गोद चले गया। अब सेठ के घर में गोद चले गए साहब, पैसे की कमी नहीं रही, तो आपके जमनालाल बजाज के आगे हमने सेठ जोड़ना शुरू कर दिया और खूब धन दौलत दी। राजस्थान का भामाशाह कहलाता है। तो वर्धा महाराष्ट्र में जाएंगे तो इन्हें बजाज साहब का मार्गदर्शन मिलेगा और पैसा मिलेगा। इसलिए बहुत से समाचार पत्र आपने पढ़ा होगा, आर्थिक आपका भार विजय सिंह आपके जमनालाल बजाज साहब ने उठाया वर्धा में। क्यों वर्धा में ये हमें सुविधा मिलती थी, तो वर्धा महाराष्ट्र में क्या हुई, इसकी स्थापना हुई। हाँ, अगले वर्ष उन्नीस सौ बीस में इसे कहां स्थानांतरित कर लिया, अजमेर में। बात समझ गए, उन्नीस सौ। और देखो कौन कौन है, हरिभाई किंकर है, विजय सिंह पथिक है, रामनारायण चौधरी है। हरिभाई किंकर, विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी इसके संस्थापक है। हरिभाई किंकर विद्या प्रचारने वाला सभा, उनसे विजय सिंह पथिक मिला और विजय सिंह पथिक ने रामनारायण चौधरी से कहा कि बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व करो। तो तीनों को इस प्रकार से याद करेंगे आप लोग। क्या कहा मैंने, तीनों को आप इस प्रकार से याद करेंगे। क्या कहा कि हरिभाई किंकर, इनसे मिले कौन, विजय सिंह पथिक, विद्या प्रचारणी सभा। फिर विजय सिंह पथिक ने रामनारायण चौधरी से कहा राजस्थान की सेवा करो, बेंगू किसान आंदोलन की नेतृत्व करो। तो ये तीन लोग हो गए। बात क्लियर। अब बात आता है उद्देश्य। तो उद्देश्य की जागीरदार तथा उनकी प्रजा के मध्य मधुर संबंध स्थापित करके जनता की समस्याओं का निराकरण करना। आपने किसान आंदोलन पढ़े तो किसान आंदोलन में आपको पढ़ने को मिला होगा कि राजस्थान सेवा संघ की तरफ से ये आया, राजस्थान सेवा संघ की तरफ से ये आया, राजस्थान सेवा संघ की तरफ से रामनारायण चौधरी आए। पढ़ा होगा रामनारायण चौधरी, पढ़ते हो ना। तो राजस्थान सेवा संघ क्या है कि आपकी जो देशी रियासत है उनमें जो जागीरदार है, जागीरदार और उनकी प्रजा के मध्य मधुर संबंध स्थापित करना और वहां आने वाली समस्याओं का निराकरण करना, यह राजस्थान सेवा संघ का क्या है, उद्देश्य है, सवाल बनता है। आगे हम लोग बात करें, देखिए।
अब बात कर रहे हैं हम लोग आगे अखिल भारतीय देसी राज्य लोक प्रजा परिषद की। किसकी बात कर रहे हैं? अखिल भारतीय देसी राज्य देसी राज्य लोक परिषद। अच्छा सवाल बनेगा, आप पढ़ रहे हो राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन, राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन, और यहां बात करने जा रहे हैं हम अखिल भारतीय देसी राज्य लोक प्रजा परिषद। मित्रों बात आगे बढ़ी, बात आगे बढ़ी तो अब तय हुआ कि यार चलो ऐसा है कि जैसे कांग्रेस ने क्या कर रखा है, कांग्रेस ने अपना जो ब्रिटिश भारत में काम कर रही है, वैसे हमें एक देशी भारत के लिए एक संस्था बनानी चाहिए और वे संस्था अखिल भारतीय होनी चाहिए। ठीक है साहब, देशी भारत के लिए काम करेगा तो ऐसे करो नाम ऐसा रख दो, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद, all Indian state people's conference, नाम रख दिया साहब। बोले स्थापना कहां? बोले स्थापना दिसंबर 1927 में। और अधिवेशन कहां होगा? बोले ऐसे करते हैं अधिवेशन कहां होगा? बंबई में होगा। उम्मीद थी कि देशी रियासतों से बहुत सारे प्रतिनिधि वहां पहुंचेंगे, क्योंकि अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद कि अखिल भारत की जो भी रियासत है साढ़े पांच सौ के आसपास थी, उन सब का आप लोग एक संस्था है। ये बात आई कि प्रथम अधिवेशन कहां हुआ? बंबई में। अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? रामचंद्र राव। लेकिन मित्रों जितनी उम्मीद थी उतने लोग पहुंचे नहीं, तो जितनी उम्मीद थी उतने लोग पहुंचे नहीं, तो कारण जाना तो किसी के पास पैसे का अभाव था, किसी के पास धन का अभाव था। जिसके पास पैसा था, सॉरी जिसके पास पैसा था, धन था, वे समय नहीं था, जिसके पास समय था उसके पास धन नहीं था, दिक्कत हो गई। इस परिषद के बताऊंगा आप लोगों को, ये असफल हुई। परिषद के उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? विजय सिंह पथिक को। अध्यक्ष कौन था? बहादुर रामचंद्र राव। राजस्थान में मध्य भारत के लिए प्रांतीय सचिव रामनारायण चौधरी, यानी राजस्थान का दबदबा था क्योंकि बहुत प्रसिद्ध रियासतें रही है राजस्थान में, तो राजस्थान में मध्य भारत के लिए प्रांतीय सचिव रामनारायण चौधरी। राजस्थान में इसका प्रांतीय अधिवेशन हुआ, इसका प्रांतीय अधिवेशन 1931 में रामनारायण चौधरी के नेतृत्व में हुआ। आप कहेंगे हमने क्या निर्णय लिया? हमने सोचा नहीं अब एक जगह सब लोग नहीं आ सकते, हम लोग इतने संसाधन नहीं है, परिवहन के साधन नहीं है, एक काम कीजिए, अपनी अपनी रियासत में अपने ही स्थानीय संसाधनों के द्वारा, अपनी अपनी रियासत में अपने स्थानीय संसाधनों द्वारा, स्थानीय जनता द्वारा वहां शासक के खिलाफ ही क्यों ना एक आंदोलन किया जाए, वहां की लोकल प्रजा करेगी, लोकल संसाधन होंगे, लोकल कार्यकर्ता होंगे। अब प्रजा के द्वारा जो आंदोलन किए गए इतिहास में उसे प्रजामंडल आंदोलन कहते हैं, और जिन संस्थाओं के बैनर नीचे किया गया उसे हम लोग प्रजामंडल संस्था कहते हैं, प्रजा परिषद संस्था कहते हैं। मेरे हिसाब समझ में आ गया होगा प्रजामंडल आंदोलन क्या है। तो क्या कहा, जनता ने अपने अपने राज्यों में अपने ही साधन और विचारधारा से आंदोलन चलाने का निश्चय किया। 1938 में कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन देशी रियासतों में राजनीतिक संगठन बनाने की छूट भी दे दी कि बनाइए आप लोग, कांग्रेस कोई रोड़ा नहीं डालेगी। तो उस लक्ष्य को, यानी उत्तरदायी शासन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, जनतांत्रिक शासन को लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो रियासतों में जो आंदोलन चले उन्हें प्रजामंडल आंदोलन कहते हैं। उनके लिए संस्था बनी, उन्हें प्रजामंडल संस्था या प्रजा परिषद कहते हैं। और अब हम लोग बात करेंगे वही प्रजामंडल आंदोलन। अब बताइए कहां दिक्कत है आपके, बिल्कुल आपके समझ में आया कि नहीं आया? आप कहेंगे गुरुजी thank you, समझ में आ गया, आ गया समझ में, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगले एंटीबायोटिक फिर लगातार बात करेंगे। राम राम साहब, thank you.